तो बहुत मैं आज तुम को सिखाता हूं attractive marketing राइट अट्रेक्टिव मार्केटिंग क्या है उसमें बात करने से पहले मैं तुम को एक चीज़ बता दूँ affiliate marketing digital marketing जहां पर भी आप सम पढ़ते हो कि वह शब्द आता है called marketing marketing मतलब की marketing is the fundamental marketing is the foundation right अगर आप business करना चाहते हो entrepreneur बनना चाहते हो right so you need to learn marketing right marketing से ही business आता है और पैसा आता है दोनों right business आता है मतलब पैसा आता है okay so you need to be expert in marketing and marketing कैसे आगा creativity से so you should be creative right तभी आप अच्छे से marketing कर पाऊगे बहुत सारे लोगों को जो मैंने भी last में कहा जो line वो समझ नहीं आया तो repeat करके देखना लेकिन बहुत important चीज़े मैंने कही है right so अगर आप पैसे कमाना चाहते है तो you need to learn marketing तो marketing पे सबसे ज्यादा मेरा focus रहा है जितना भी मैंने जितने भी साल spend कि है in this industry call digital marketing and affiliate marketing तो यहां पर मैं marketing पे ज्यादा focus करता हूं और मैंने affiliate hacks में भी marketing पे सबसे ज्यादा बात किये most affordable course and first time launch in India by me your brother right so make sure उसको आप चेक कर लें डिस्क्रिप्शन में तो भाई एट्रेक्टिव marketing अभी इन इन सहाब जादे इन महाशे और इन वाटवर कह लो इन्होंने भी यूज की थी और आप यहां पर देख सकते हो यह इन्होंने अभी यूज किया था रही और इसके बाद अगर मैं दिखाऊं तो अभी इन्होंने और एक दो यूज किया हुआ है इन्होंने क्या बहुत सारे मार्केटिंग का यूज किया था अगर आप मेरे इन्स्टाग्राम पर जाओगे तो मैं आप देखोगे कि जब भी मार्केट इस चीज की मुझे देता है तो मैं मार्केट पर हुक करता हूँ विट एट्रेक्टिव मार्केटिंग राइट क्योंकि मैं बहुत ज्यादा पैशिनेट हूँ फॉर मार्केटिंग तो मैं मार्केटिंग को हमेसा टेस्ट करते रहता हूँ चाहाए वो फेल हो चाहाए वो पास हो बट हम पर too much learning मिलती है जैसे YouTube channel पर मेरे मिलती है तो अब भाई मैंने आपको बता दिया कि यह attractive marketing है और attractive marketing कैसे होती है वो सुन लो यह होता है on time attractive marketing must be on time right क्योंकि यह ना किसी दूसरे component के base पर होती है मतलब किसी दूसरे विचार शब्द story whatever मतलब किसी दूसरे base पर की जाती है तो हम उस picture के theory या उस pictures के आने वाली कोई post कोई poster उसका use करके हम लोगों को attract करते है इसको moment marketing भी कहते है इसको creative marketing भी कहते है इसके अलग-अलग form होते है अब आप चाहे जो कह लो ठीक है तो अभी मैंने जो यूज किया यहां पर वह मैंने किया था मनी हाइस्ट का यूज करके ठीक है मनी हाइस्ट एक वैप सीरीज बहुत ज़्यादा फेमस है अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो देखलो उसका भी मेंसा करता हूँ अब यह लोगों को बहुत फास्ट रग करती है तो अब आपका फाइदा क्या है मैं इतना आपको क्यों बताया डीटेल में कि अट्रेक्टिव मार्केटिंग का यूज आप कर सकते हो एफिलेट मार्केटिंग में अगर आपको फास्ट अटेंशन चाहिए तो आप करोगे अप यह कि अगर माल लो आपको प्रमोट करना है आप एफिलेट कर रहो हो और लाइक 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 किसका एफिलेट कर रहो अपक इ אות करू अपो आपर अप इसका क्या बना सकते हो फोन का आइफोन is like money heist ऐसा लिख सकते हो ना आइफोन is like money heist या आइफोन आइफोन is money heist of your packet ये डकैत है पैसे का डकैत है आइफोन तो ऐसे करके आप आइफोन की भी marketing कर सकते हो लोग बहुत जद्धे आपके posters को देखेंगे क्योंकि money heist trend चल रहा है तो ऐसे करके आप जो भी product है वह अलग अलग चीज़ पर आप उसका बनाओ और उसको market करने की कोशिश करो अगर आप और यह बहुत ज़्यादा आपको फास से लागे दे सकता है फास अटेंशन लागे दे आपको कुछ पे नहीं करना पड़ेगा आपके चेक जरूर करो एक बार नीचे आपको लिंक मिल जागे मैं यह नहीं बोलता जाके खरीद लो चेक जरूर करो एक बार अगर मन करें तो ले लो क्योंकि कर दे रहा हूं जाके इस वीडियो को चेक कर लेना आपको समझ में आ जाएगा और अगर हो सके तो एंड रोल कर लेना ऐसे ही बहुत ही तगड़ी तगड़ी वहां मार्केटिंग की बात मैंने की है इस वीडियो को लाइक जरू कर देना अगर कुछ सीखने चाहते हो या सीखने मिला है तो सी यू नेक्स टाइम बबाई जहीं